राधे राधे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप सभी भली भांति अवगत हैं कि मैट्रिक का जो रिजल्ट है 31 मार्च को जारी कर दिया गया। बहुत सारे छात्र छात्राएं ऐसे हैं जो कि अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं। उनको लगता है कि हमने जो भी उत्तर लिखा हुआ है उसके हिसाब से हमें अंक नहीं मिला हुआ है, तो जो है अपने कॉपी का जो रीचेक है करवाने के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि Bihar Board जो है मौका देती है। जिस तरह से इंटरमीडिएट में आवेदन किया गया था उस तरह से मैट्रिक वाला भी आवेदन यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। अगर आप अपने कॉपी का जो रीचेक है करवाना चाहते हैं तो बड़ी आसानी से ऑनलाइन जो है फॉर्म को भर सकते हैं। हालांकि इसके लिए जो है आपको फ़ी भी देना पड़ेगा, कितना फ़ी देना पड़ेगा उसकी रिगार्डिंग हमने बात किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में easy to net dot com search करेंगे तो आपको जो है फर्स्ट में easy to net dot com का जो ऑफिशियल website है यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है लिंक यहाँ पे मिल जाएगा स्क्रूटनी करने का, जो ऑनलाइन फॉर्म का लिंक है ना आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हालांकि इसका जो लिंक है हमें नीचे भी उपलब्ध करवा दिया हुआ है, जहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली आ सकते हैं। अब इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो है कब से लेकर कब तक स्क्रूटनी का जो है डेट है, जैसे कि 3 अप्रैल से शुरू किया गया है और 9 अप्रैल तक जो है फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, बाकी यहाँ पे आपको जो है एक सौ बीस रुपया पर कॉपी के हिसाब से देना होता है। तो नीचे आएंगे तो आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि अप्लाई करने का लिंक मिलेगा, इस पे ही आपको क्लिक कर देना है। लिंक क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है लिंक यहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें देख सकते हैं कि इसका जो विज्ञप्ति है उसको भी जारी किया गया है, लेकिन इस पर आप क्लिक करेंगे तो अभी जो है डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो आपको घबराना नहीं है, इसको छोड़ देना है। बाकी यहाँ पे सबसे पहले अगर आपको कॉपी रीचेक करवानी है यानी कि स्क्रूटनी करवानी है तो उसके लिए आपको जो है फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म को भरने के लिए आपको जो है रजिस्टर के बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे अपना जो रोल कोड नंबर है वो डालना है, जो कि आपके एडमिट कार्ड या फिर आपने जो भी रिजल्ट डाउनलोड किया हुआ है उस पर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे आपको रोल नंबर लिखना है, कैंडिडेट का जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसे रहेगा, एग्जाम्पल के तौर पे आपको हम बताते हैं कि जैसे कि मान लीजिए आपका नाम राम है तो राम लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद एक डायरेक्ट लगाकर 1 2 3 4 करके अपना जो है पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो उस पासवर्ड को यहाँ पे डालेंगे और फिर उसी पासवर्ड को यहाँ पे कंफर्म करके डालेंगे, रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको लॉगिन करना है, तो अपना रोल कोड रोल नंबर डालना है, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था उस पासवर्ड को डालेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक। इस तरह से आप लॉगिन हो जाएंगे, जहाँ पे देखेंगे पूरा जो है कैंडिडेट का जानकारी यहाँ पे निकल के आ जाएगा कि उसका नाम क्या है, उसके फादर का नेम क्या है। इसको एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना, क्योंकि हो सकता है कि दूसरे किसी का जानकारी डालकर आप यहाँ पे गलत रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, तो जानकारी को ज़रूर चेक कर लेना। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो भी सब्जेक्ट है मैट्रिक का वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब जिस भी सब्जेक्ट में आपको कॉपी रीचेक करवानी है ना, उसके सामने आपको टिक करना होगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप चाहें तो सभी सब्जेक्ट के लिए कर सकते हैं, चाहें तो किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कर सकते हैं, दो से तीन सब्जेक्ट के लिए भी कर सकते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको लगता है कि हाँ हमने जो भी उत्तर लिखा हुआ है उसके हिसाब से हमें अंक नहीं मिला हुआ है, तो आप अपने हिसाब से कॉपी रीचेक करने के लिए यहाँ पे टिक कर सकते हैं। पर कॉपी देख सकते हैं कि पर आपका सब्जेक्ट जो है एक सौ बीस रुपये यहाँ पे लगने वाला है। तो जितने भी सब्जेक्ट का सिलेक्शन करेंगे उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो जैसे कि मान लीजिए मुझे जो है दो सब्जेक्ट में यहाँ पे करवानी है, तो मैं यहाँ पे टिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे सेव के बटन पर क्लिक करूँगा। आप चाहें तो सभी सब्जेक्ट के लिए कर सकते हैं जिसमें आपका अंक बढ़ भी सकता है या फिर जिस तरह से आपका अंक है उस तरह से भी रह सकता है, और घटने की भी संभावना होती है, लेकिन जनरली घटता नहीं है, बढ़ता ही है नंबर, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपका कम अंक है, दो चार नंबर से आप सेकेंड डिवीज़न या फिर मान लीजिए से वंचित रह गए हैं या फिर फर्स्ट डिवीज़न से वंचित रह गए हैं, तो आप अपना यहाँ पे कॉपी रीचेक में डाल सकते हैं, ठीक है। तो आपको लगता है कि हाँ हमें डालनी चाहिए तभी आपको डालना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेव के बटन पर क्लिक करना है। इस तरह से आपका जो डेटा है सेव हो जाएगा। अब यहाँ पे एक पे का जो है बटन आ जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो पेमेंट है, जो भी आपका एप्लीकेबल पेमेंट होगा वो आपको करना होगा। तो यहाँ पे पे बाई सब पैसा के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है पेमेंट गेट यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको कार्ड, यूपीआई, क्यूआर कोड, ठीक है, नेट बैंकिंग, जिससे भी अपना पेमेंट करना चाहते हैं आप यहाँ पे अपना पेमेंट कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आपका जो कॉपी है ना वो रीचेक में भेज दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि इसका भी रिजल्ट आता है। जैसे कि मान लीजिए आपने कॉपी रीचेक करने के लिए भेजा हुआ है, तो इसमें आपका जो भी कॉपी है, जो भी आपने सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है, उसका जो है दोबारा यहाँ पे मूल्यांकन किया जाएगा और फिर उस पर जो भी अंक मिलेगा उसके हिसाब से आपको अंक देकर दोबारा इसका रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है क्लियर करके बता दिया कि अगर आप भी अपने कॉपी का जो रीचेक है वो करवाना चाहते हैं तो किस तरह से आवेदन दे सकते हैं। जो भी आपका कॉपी होगा उसका दोबारा जांच किया जाएगा, मूल्यांकन होगा, उसमें जो भी अंक मिलेगा उसको देकर फिर दोबारा इसका रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपको मार्कशीट देखने को मिलेगा। उम्मीद है दोस्तों सभी जानकारी मिल गया होगा। फिर भी आपके मन में कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहां तक हमारी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।